बात अब करेंगे पश्चिम बंगाल की, जहां mamata banerjee को अमित शाह ने ललकारा है। बंगाल में बीजेपी लाकर रहेगी सी ए ए। अमित शाह ने कहा कि सी ए ए लागू करने से हमें कोई रोक नहीं सकता। दो हज़ार चौबीस दो हज़ार छब्बीस में वोटों से बदला लेने की भी चुनौती दी। और आज बंगाल में गृह मंत्री अमित शाह की रैली, जिस दौरान उन्होंने एक तरीके से चैलेंज देते हुए कहा कि सी ए ए लागू करने से हमें कोई रोक नहीं सकता।
बंगाल आज बम धमाकों से गूंज रहा है मित्रों, बम धमाकों से गूंज रहा है। अगर छब्बीस में यहां भाजपा सरकार बनानी है तो इसकी नींव चौबीस के लोकसभा के चुनाव में डालकर मोदी जी को बंगाल से प्रधानमंत्री बनाना चाहिए। और यहां क्या हुआ? दो सौ बारह भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या हुई। एक कांग्रेस पार्टी और mamata banerjee सभी लोग इकट्ठा होकर राम मंदिर को रोक कर रखे थे। मोदी जी ने दो हज़ार उन्नीस में इसका भूमि पूजन किया और बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को मोदी जी इसका प्राण प्रतिष्ठा करने वाले हैं। छब्बीस के चुनाव में दो तिहाई बहुमत के साथ यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने। सी ए ए देश का कानून है, इसको कोई रोक नहीं सकता और हम सी ए ए को लागू कर कर रहेंगे।
और देखिए, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी नीरज पांडे जुड़े हुए हैं, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। नीरज, चौबीस की भी बात कर ली और छब्बीस भी साध लिया, मतलब इस चैलेंज का मतलब ये समझा जाए क्या कि चुनाव में एक तरीके से बीजेपी ने ये साफ कर दिया है कि ये एक बहुत बड़ा मुद्दा पश्चिम बंगाल में उनके लिए?
बिल्कुल मुद्दा बड़ा है सीरीन। दरअसल ये धर्मतल्ला जहां मैं खड़ा हूं ये धर्मतल्ला है और ठीक यहां से पाँच सौ मीटर मेरे लेफ्ट में वहां पे अमित शाह ने ये रैली संबोधित की। धर्मतल्ला वो जगह मानी जाती है जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी बड़ी रैली करता है तो वो मानता है कि इसकी जो गूंज है वो पूरे राज्य के कोने कोने हर जिले में जाएगी। दो हज़ार चौदह में भी जब भाजपा के अध्यक्ष बने थे अमित शाह, तब उन्होंने यहाँ पे आकर रैली की थी और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ लगातार बढ़ता रहा। दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने सतहत्तर विधानसभा की सीटें जीती, दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में यहाँ से अट्ठारह सीटें उन्होंने जीती। इस बार भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि वो यहाँ से कम से कम पैंतीस सीटें जीतेंगे। अब देखिए सीटें कितनी जीतेंगे वो बात का विषय है, लेकिन अमित शाह ने अपना पूरा खाका, अपनी पूरी योजना पश्चिम बंगाल पर केंद्रित कर दी है और उनका मानना है कि पश्चिम बंगाल इस बार दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में उनका सहयोग करेगा और निश्चित रूप में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर बनेंगे तो उसमें बंगाल का बहुत बड़ा योगदान होगा।
बिल्कुल। हम्म ठीक है,
तो बंगाल की लड़ाई उन्होंने छेड़ दी है, अब देखना यह है कि रिजल्ट क्या होता है।
बिल्कुल नीरज, लेकिन इस मैसेज को लेकर और इस कॉन्फिडेंस को लेकर आखिर जमीन कितनी नजर आ रही है, इस पर भी मैं आपसे बात करूंगी, आप हमारे साथ रहिएगा। देखिए, पश्चिम बंगाल में शाह बड़ा संदेश दे रहे हैं, किस तरीके से आप जरा समझिए। कहां रैली? धर्मतल्ला, कोलकाता के धर्मतल्ला में, जहां दो हज़ार चौबीस के लिए तैयार रहो, ये मैसेज दिया है। रैली का नाम प्रतिवाद सभा। क्या तैयारी बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने की? भ्रष्टाचार और घोटाला एक बड़ा मुद्दा, निशाने पर कौन है? जाहिर है टीएमसी है। और लक्ष्य क्या है? कुल बयालीस में से पैंतीस प्लस सीटें, ये लक्ष्य है बीजेपी का। चुनौती पार्टी में एकजुटता, ये एक बड़ी चुनौती है और उसी को धर्मतल्ला से साधने की कोशिश एक तरीके से की गई। लेकिन अब आपको दिखाते हैं कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल की क्या स्थिति है। तेईस सीटें, जिसमें कुल बयालीस सीटें हैं यहां पर पश्चिम बंगाल में। और अगर बात करें टीएमसी तेईस सीटें, बीजेपी सत्रह सीटें और कांग्रेस यहां पर महज दो सीटें हैं। तो बयालीस में से तेईस सीटें यहां पर टीएमसी के पास है, लेकिन सत्रह सीटों से अब इसे जो बढ़ाने की बात यहां पर बीजेपी कर रही है, जो कॉन्फिडेंस दिखा रही है, उसका आधार क्या है? नीरज, जरा समझाइए हमारे दर्शकों को।
दरअसल भारतीय जनता पार्टी फाइटिंग स्पिरिट्स के लिए जानी जाती है। दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में आप देखें तो सतहत्तर सीटों के साथ वो नंबर दो की पोजीशन पर आए। भारतीय जनता पार्टी ने दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पे अट्ठारह सीटें जीते, बाद में बाबुल सुप्रियो शामिल हो गए, वहाँ इस्तीफा दिया और उस वो खाते में चली गई टीएमसी के। तो सत्रह सीटें अभी भी हैं। भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव दोनों का पैटर्न अलग होता है। लोकसभा में लोग नरेंद्र मोदी को पसंद करते हैं, ये अलग बात है कि विधानसभा में भले उस राज्य की पार्टी पर भरोसा जताए, और ऐसा कई जगहों पर देखा गया है। आप गुजरात देख लीजिए, आप राजस्थान इसका सबसे बड़ा उदाहरण है कि जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं आई, अशोक गहलोत चीफ मिनिस्टर बने, लेकिन ठीक थोड़े दिन बाद वहां पर चुनाव हुआ और वहां भारतीय जनता पार्टी ने सभी सीटें स्वीप की। तो भारतीय जनता पार्टी का आकलन ये है कि mamata banerjee मुख्यमंत्री हैं, उनको प्रधानमंत्री बनना नहीं है, तो भारतीय जनता पार्टी अपने कैडर के दम पर और नरेंद्र मोदी के चेहरे के दम पर यहाँ पर एक बड़ी जीत जीत सकती है।
ठीक है, जाहिर है,
भाजपा का ये योजना है।
बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये रणनीति कितनी कारगर होगी ये भी देखना होगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।